कल शाम को नेशनल highway के बिल्कुल पास नूरा हॉस्पिटल के ऑपोजिट एचएमटी एरिया में स्पेसिफिक इनपुट मिली थी कि वहाँ पे कुछ टेररिस्ट ने पनाह ली है। उसके बाद Army, जेकेपी और सीआरपीएफ द्वारा ज्वाइंट ऑपरेशन लॉन्च किया गया, जो पूरी रात चला और आज साढ़े ग्यारह बजे जब ऑपरेशन ख़त्म हुआ तो उसमें तीन टेररिस्ट जो हैं उनको मार गिराया गया। गौरतलब बात यह है कि इस इलाके में जो पारिमपुरा का, नारबल का और बमीना का इलाका है, यहाँ पे कंटिन्यूसली इनपुट्स आ रही थी कि टेररिस्ट किसी बड़ी टेररिस्ट एक्टिविटी को अंजाम देने वाले हैं और सभी इंटेलिजेंसीज और सिक्योरिटी फोर्सेस इंटेलिजेंस को बिल्डअप कर रही थी। और कल जब खबर आई तो उस बिल्डिंग को कॉर्डन किया गया। कॉर्डन करने के बाद टेररिस्ट को सरेंडर करने की अपील की गई। काफ़ी देर अपील करने के बाद एक टेररिस्ट बिल्डिंग से बाहर निकलने की कोशिश उसने की, लेकिन जैसे ही वो बाहर आने लगा, जो अंदर उसके बाकी साथी थे उन्होंने फायर खोल दिया और ग्रेनेड्स सिक्योरिटी फोर्सेस की तरह तरफ उन्होंने फेंके और उसको उन्होंने वापस अंदर बुला लिया। रात होने के बाद ऑपरेशन को हमने सस्पेंड किया, कॉर्डन जो था उसको टाइटन करके इंटैक्ट रखा और रात भर और सुबह फर्स्ट लाइट पर हमने फिर सरेंडर की अपील की। लेकिन जब भी हमने सरेंडर के लिए अपील की, अंदर से या तो उन्होंने उसका जवाब फायरिंग से दिया या लगातार ग्रेनेड फेंके। तो इससे जाहिर होता है कि वो सरेंडर करने वाले ताक में नहीं थे और जो गोला बारूद उन्होंने पूरी रात यूज़ किया सिक्योरिटी फोर्स के अगेंस्ट, वो इस बात को दर्शाता है कि वाकई में नेशनल highway के पास वो किसी बड़ी कार्रवाई को अंजाम देना चाहते थे। और उसके बाद जब दोनों तरफ से गोलाबारी हुई और इस कार्रवाई में तीनों के तीन मारे गए। Thank you. North Kashmir में पिछले एक हफ्ते में दो एंटी टेररिस्ट ऑपरेशंस किए गए और इन दोनों ऑपरेशंस में पांच आतंकवादियों को मार गिराया गया है। 24 दिसंबर को वनीगाम गांव में, जो कि क्रीरी पट्टन के इलाके में पड़ता है, वहां एंटी टेररिस्ट ऑपरेशन में दो टेररिस्ट को मार गिराया गया था, जिसमें एक टेररिस्ट पाकिस्तान का रहने वाला था, अबरार, 2018 से एक्टिव था, और उसके साथ दूसरा लोकल टेररिस्ट आमिर सिराज था, सुपोर का रहने वाला, जो जून 2020 से एक्टिव था।